नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला आप देख रहें न्यूजेटी निंजा बुलटिन की शुरुआत बड़ी खबर के साथ राम मंदर पर सियासर से चुड़ी ये खबर जा समाजवादी पार्टी के राश्ट्रिया द्यक्ष अकलेश यादव ने राम लदा की प आखलेश यादव को निमंतरण देने के लिए लेकिन आखलेश ने निमंतरण लेने से मना कर दिया कि जो आएं हैं उनको मैं नहीं जानता हूं तो निमंतरण मैं सुविकार नहीं करूंगा तो देखिए अखलेश यादब अब से पहले ये कहते रहे कि आमंत्रन आएगा तो जाएंगे अभी तक तो आया नहीं है उनकी पत्नी ये कहते रहें कि निमंत्रन आया तो जाएंगे नहीं आया तो बाद में चले जाएंगे लेकिन अब जब निमंतरण आया तो अखिलेश जी ये कह रहे हैं कि जो निमंतरण पत्र लेकर आया मैं तो जानता ही नहीं हूँ इसलिए मैं अब जो है इस निमंतरण को स्विकार नहीं करूँगा विएचपी के नेतायां आलोक कुमार वो इस निमंतरण पत्र को लेकर जाते हैं लेकिन समाजवादी पार्टी के प्रमुक अखिलेश यादव को ये निमंतरण पत्र सही नहीं लगता है क्योंकि ये आलोक कुमार लाए उनके मुताबिक कोई जानने वाला व्यक्ति लाना चा नहीं उनसे कोई निमंतरण लेते हैं अखिलेश यादव ये कह रहे हैं और इसके जरीए वो ये कह रहे हैं कि जिनने हम जानते हैं उनको निमंतरण लेकर आए ना मैं उनको जानता हूँ इसलिए मैं उनसे निमंतरण सुईकार नहीं करूंगा तो देखिए सियासत जोरो पर है राम मंदिर कारिक्रम की प्रांट दिश्टा के निमंतरण को लेकर वे पक्षी पाटियों को भी निमंतरण जा रहा है कॉंग्रेस को भी निमंतरण गया लेकिन अखलेश आदफ को जमन निमंतरण गया तो उन्होंने स्विकार कड़े से मना क कर दिया को नहीं जानता हूं ना मेरा इनका कोई पर्चे मैं नहीं जानता हूं ना मेरा कोई पर्चे है ना मेरी उनसे कभी कोई मुलाकात होगी जो पर्चे वाले हैं हमारे हमारे बेवहार में यही माना जाता है जो पर्चे जिनका होता है वही एक दूसरे को बेवहार देते और इस पर यूपी के डेपटी सीम केश्व प्रसाद अखलेश श्यादव को किसी अच्य डोक्टर से इलाज करानी के जरत प्रसाद मौरेनने का कि अखलेश श्यादव का दिमाग सही नहीं चल रहा है कि ये कमल के फूल का मंदिर है या B-JP का मंदिर है मतलब कल तक जो अखलेश श्यादव अपने हर बयान में आमंत्रण का जिक्र कर रहे थे आज उन्हें वहीं आमंत्रण सुईकार नहीं है इसलेकर विएच्पी ने भी अखलेश व्यादफ पर सवाल खड़े किये विएच्पी के आलोक कुमार ने का कि बड़ी पार्टियों के अध्यक्षों को निमंत्रण दिया गया क्योंकि अखलेश व्यादफ बार बार ये कह रहे थे कि राम जी बुलाएंगे तो जाएंगे तो अब वो उत्सुकता से इंतजार कर रहे है कि समाद्वारी पार्टि के अध्यक्ष को राम जी बुलाते है या नई और अगर नहीं बुलाते तो जंता को भी सपश्टो जाएगा कि Рाम जी नहीं चाहते कि वो आये किया है क्योंकि हमने कैई किया कि सब मेजर पॉरिडिकल पार्डीज के अध्यक्श मुट καर मैंने पहले हुआ रम्टा यह बैन पढ़ा था कि बुलाएंगे तो जाएंगे तो बुलाया है है और अब मैंने यह बयान पढ़ा कि राम जी बुलाएंगे तो जाएंगे इस बाद की उपसुधा से नटजार करना हूं तो समाज पार्टी को और उसके अध्यक्ष्ट को राम जी बुलाते हैं या नहीं बुलाते हैं नहीं बुलाएंगे तो फिर वहां की जनता को भी इस परश्ट हो जाएगा कि राम जी नहीं चाहते